हरि बोलो, हरी हरि बोलो, हरी हरि बोलो जी। कैसे हैं आप सभी? मेरे लड्डू लाडो कन्हैया केशव, मेरे बिहारी जी, मेरे गोपालू की असीम कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे जी। जी तो आज का जो ये वीडियो है आपको अगेन टाइटल से पता लग गया होगा, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं कल के लिए आप लोगों को एक बार फिर से रिमाइंड कराना चाहती हूँ और कुछ बहुत ज़रूरी पॉइंट्स हैं जिनको आप लोग ज़रूर ज़रूर कल करिएगा। तो देखिए, मैं अपने प्रीवियस वीडियो में आप लोग को पूरी देव उठाने एकादशी पूजन की विधि बता चुकी हूँ कि किस तरीके से आपको सुबह जल्दी उठ जाना है। यदि आप पूरे कार्तिक मास में पूजा अच्छे से नहीं कर पाए हैं जल्दी उठ करके, तो आपको कल से पूर्णिमा तक का ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके आपको अच्छे से पूरी विधि विधान से पूजन अर्चन करनी है, दीपदान करना है और सारी चीज़ें मैंने बताई हैं। कल देखिए, कल का दिन जो आपको शुरू करना है, कल का दिन कुछ इस प्रकार से शुरू करिएगा। ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाइएगा, प्रभु का नाम लेते हुए। जो लोग नहीं उठ सकते हैं वो माता रानी से, मेरी राधा रानी से आज बहुत आग्रह, बहुत विनती प्रार्थना करिएगा कि हे माँ, मुझे सुबह किसी कारणवश वो नहीं उठ पाते हैं या उनकी कुछ भी मेडिकल इश्यूज भी हो सकते हैं, आप माता से प्रार्थना करिए कि मुझे सुबह जल्दी जगाएं और पाँच दिन तो मैं उठ ही सकूं। ठीक है, आप बिल्कुल शुद्ध मन से, शुद्ध भाव से प्रार्थना करिएगा, आप ज़रूर सुबह जल्दी उठ जाएंगे। तो फिर उसके बाद आपको सुबह जल्दी उठना है। सबसे पहले आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, अपने घर को अच्छे से साफ कर लेना है, सुंदर सा घर को साफ सुथरा कर लीजिए। पूरे घर में आप अच्छे से कोनों को अच्छे से साफ कर लीजिए भाई, क्योंकि कल हमारे प्रभु जाग रहे हैं चार महीनों के बाद। तो अच्छी तरीके से घर को बहुत अच्छे से क्लीन करने के बाद में, बाहर धुलाई कर लेने के बाद में आपको खुद अच्छे से पवित्र होना है, स्नान करना है। स्नान करिएगा तो गंगा जल या यमुना जल, आपके पास में जो भी पवित्र जल है आप उसको डाल करके स्नान कर सकते हैं। स्नान कर लेने के बाद में आपको क्या करना है, देखिए कल सुबह और शाम दोनों को ही बहुत विधि विधान से बड़े ही अच्छे से पूजन करिएगा। देखिए विधि विधान का मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप आप कुछ जो जितना आपकी क्षमता है, जितना आपका शरीर आपको क्षमता दे रहा है, जितना आपके पास में है, उस भाव से करिएगा। ठीक है, मैं हमेशा बताती हूँ, छप्पन भोग ना सही, छप्पन भाव से प्रभु की पूजन करिएगा। तो बहुत ही सरल चीज़ें हैं जो कि बस आप लोग को करनी ही करनी है। कर ये इतना आपने कर दिया तो बस प्रभु बहुत प्रसन्न होंगे, मेरी माता रानी बहुत प्रसन्न होंगी। तो सुबह अच्छे से घर साफ करने के बाद में आपको खुद नहा के आ जाना है। नहा धोने के बाद में आपको अपने घर में गंगा जल अच्छे से छिड़कना है। ठीक है, गंगा जल को बहुत अच्छे से छिड़क के बिल्कुल पवित्र कर लीजिएगा। और हाँ, एक चीज़, सुबह जब आप घर साफ करेंगे तो दहलीज पूजन ज़रूर करिएगा। ठीक है, देखिए, सबसे पहले आप सुबह उठिए, अपने घर को अच्छे से साफ़ करिए, उसके बाद आप दहलीज पे जाइए, अच्छे से क्लीन करिए दहलीज को, बहुत अच्छे से साफ़ धुलाई करेंगी आप। उसके बाद में आपको गेरू से वहाँ पे थोड़ा सा लगा देना है, जैसे मैंने आपको बताया भी हुआ, थोड़ा सा गेरू लगा करके एक छोटी सी रंगोली आपको बना देनी है जी, ठीक है। छोटी सी रंगोली बना दीजिए, मेन गेट पे उर्ली रख दीजिएगा, उसमें थोड़े से फूल रख दीजिएगा ताजे, अच्छा सा आपको वातावरण पूरा बाहर का कर देना है, ठीक है जी। उसके बाद आप खुद स्नान करेंगे, जैसे कि मैंने बताया, आप स्नान करिए, गंगा जल हो, यमुना जल हो, आपको इन जल से स्नान करना है। उसके बाद आप स्नान करने के बाद जब आएंगे तो आप अपना मंदिर अच्छे से साफ करिएगा। ये सारा काम सुबह बहुत जल्दी होगा, बहुत जल्दी पूजा हो जाएगी, तारों की छाँव में ही आपको पूजन कर लेना है। उसके बाद आपको मंदिर बहुत अच्छे से साफ करना है। एक चौकी पे पीला कपड़ा बिछा लीजिएगा, पीले कपड़े पे प्रभु की मूर्ति, प्रभु और माता रानी, राधा रानी कन्हैया जी की और विष्णु भगवान लक्ष्मी माता की। देखिए मेरे तो पहले से ही मेरा मंदिर जिस तरीके से देखिए सभी लोग मेरे राधा रानी कन्हैया जी, मेरे लड्डू लाडो सभी लोग विराजे हैं। और मैं आपको दिखाऊं दिखाती हूँ, ये देखिए इधर पे मेरे श्री हरि माता लक्ष्मी के साथ विराजे हैं, प्रभु शालिग्राम महाराज जी सभी लोग विराजे हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से एक चौकी पे सभी लोगों को विराजमान कर देना है। और आपको जो सबसे ज़रूरी काम सुबह ही अपने मंदिर में कर लेना है, कलश स्थापित कर दीजिएगा, जोत प्रज्वलित कर दीजिएगा, जो कि अखंड जोत है आपकी, कल पूरा दिन पूरी रात अगले दिन सुबह तक का वो जलेगी, ठीक है। अच्छे से आपको जोत प्रज्वलित कर देना है, कलश रख देना है जी। और फिर आपको जो कथा है आप वो चाहे तो आप सुबह भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी पूजन हो जाएगी, अर्चन हो जाएगी, आप भोग लगा दीजिए, जैसे आप पूजा करते हैं कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, कल तीसरा काम आपको अपने जो मेन गेट है उस पर बंधनवार ज़रूर लगाइएगा। बंधनवार ज़रूर ज़रूर लगाना है। बंधनवार लगा लेने के बाद में देखिए, बंधनवार आपको अर्ली मॉर्निंग ही नहीं लगा देना है, ये सारे काम आप पूजा पाठ कर लीजिएगा। उसके बाद आपने बंधनवार लगाया और फिर आपको पुरना है चौक, जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। अपने आंगन में चौक पुर सकते हैं आप, अगर आपके मंदिर बड़ा है आप वहाँ पे पुर सकते हैं। लेकिन जो जैसे चौक आप पुरिए तो अगर आप आंगन है आपका या बालकनी है वहाँ पे आप चौक पुरेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि आपको वहाँ पे देखिए पहले चीज़ जगह देख लीजिएगा, क्योंकि तुलसी माता की आपको जो रात को विवाह करनी है वहीं पे करना है, और स्पेस अच्छा हो, कोई डिस्टर्बेंस ना हो, ठीक है। और आंगन में पुरना बहुत शुभ माना जाता है। यदि आपके घर में आप मंदिर में पुरना चाहती हैं तो वो तो शुभ है ही है, ठीक है जी। इस तरीके से आपको चौक पुर लेना है। और आपको चौथा सबसे इम्पोर्टेंट काम करना है, प्रभु के मंत्र का जाप कल आपको करते ही रहना है। सुबह जल्दी उठिए, आपने एक माला कर लिया, माले से नहीं करती हैं आप, आपने दीप प्रज्वलित कर दिया, आपकी पूजन हो गई, बस प्रभु का नाम लीजिए। मेरी राधा रानी कन्हैया जी का हरे रामा हरे कृष्णा आप मंत्र का जाप करिए, महामंत्र का, नहीं तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का करिए। कुछ नहीं अगर आपको आता है तो बस आप श्री हरि श्री हरि हरि बोलो हरि बोलो, अपने मन में बस आप यही मंत्र का जाप करिए, ठीक है। और श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेव, आप इनमें से किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं जी। और फिर मंत्र का जाप हो गया, उसके बाद आपको जो जरूरी काम करना है, जोत अखंड जलती रहेगी, रंगोली ज़रूर बनाइएगा, बंधनवार ज़रूर लगाइएगा घर पे, क्योंकि कल तुलसी माता का विवाह है भाई। और फिर आपको अपनी रात की जो पूजन है मेन, उसकी तैयारी में लग जाना है। अच्छा, एक सवाल ये मैं आपको अपने भाव वैसे बता रही हूँ और भाव भी बता रही हूँ और पुराण का भी बताऊंगी। बहुत से लोग क्या करते हैं, तुलसी माता के साथ में लड्डू बाबू का विवाह कर देते हैं, तो क्या ये सही है? बिल्कुल भी सही नहीं है ये चीज़ मेरे नज़र से और पुराण के हिसाब से भी। अगर आप कथा पढ़िए, देखिए श्री हरि विष्णु भगवान के ही सब स्वरूप हैं, वो ही हैं साक्षात लड्डू बाबू विष्णु भगवान ही है, गोपालू विष्णु भगवान है, कृष्ण जी हमारे कान्हा जी विष्णु भगवान ही हैं, सब लोग प्रभु ही का रूप हैं। लेकिन देखिए जो तुलसी विवाह होता है वो शालिग्राम महाराज के साथ ही होता है। प्रभु के अनेक रूप हैं, नरसिंह भगवान जी का भी हमारे प्रभु का ही रूप है, नरसिंह प्रभु भी हमारे श्री हरि विष्णु के ही स्वरूप हैं। लेकिन जो मैं बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगी, लेकिन जो विधान है वो जो आप तुलसी माता का विवाह करिए वो आप शालिग्राम महाराज के साथ ही करना उचित है, ठीक है। एक तो लड्डू बाबू को हम वो बाल स्वरूप है, ठीक है, वो बाल स्वरूप है, वो वो बिल्कुल प्रभु हैं, कन्हैया जी हैं। लेकिन जो विधान के हिसाब से आपको विवाह करवाना है वो आप शालिग्राम महाराज के साथ में ही कराइए। आप इनको पूजा में अपनी स्थान, आप इनको पूरा विराजमान करिए, क्योंकि इन्हीं के तो पूजन है, इन्हीं का ही तो आप पूजन कर रही हैं और उठ रहे हैं यही कल। लेकिन आपको जो विवाह कराना है वो शालिग्राम महाराज के साथ ही कराना उचित है, ठीक है जी। अच्छा, मैं आपको बताऊं, आज साढ़े तीन बजे से ही एकादशी लग जाएगी, जो कि कल शाम के साढ़े छः बजे तक ही रहेगी। लेकिन कल हम उदया तिथि में है, तो हर जगह ही कल ही देवउठनी एकादशी मनाई जा रही है। तो आपको क्या करना है, अगर आप पूजन भी, क्योंकि उदया तिथि में है तो वो पूरा मान्य ही रहेगी, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको कथा करवानी है, आप जल्दी कथा करवा सकते हैं शाम को। शाम को कथा करवा लीजिए। उसके बाद में आपने तुलसी माता शालिग्राम महाराज जी का साधारण तरीके से, अगर आप पंडित जी नहीं बुला रहे, खुद से भी करना चाहते हैं तो आप खुद से कर लीजिए। एक चौकी पे शालिग्राम महाराज जी को स्थापित करिए, तुलसी माता को स्थापित करिए, विराजमान करिए और उनको देखिए तुलसी माता का आप अच्छे से श्रृंगार कर दीजिए। शालिग्राम महाराज जी का बहुत सुंदर तरीके से अच्छे से श्रृंगार कर दीजिए और फिर उसके बाद में आपको उनको फल मिष्ठान ये सब रख लीजिए। दीप दान आपको अवश्य करना ही करना है कल बहुत अच्छी तरीके से। और सारी चीज़ों में उनका सबसे ज़रूरी हो गया सामग्री, श्रृंगार की श्रृंगार की सामग्री रख आपका ज़रूर होना चाहिए। उसके बाद में आप उनका तुलसी माता को टच करवा के आप शालिग्राम महाराज जी को जयमाल कराइए। शालिग्राम महाराज जी की तरफ से इस तरीके से तुलसी माता को आप माला पहनवा दीजिए। आप चाहे गठबंधन भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। घर में आप गृहस्थ हैं तो हम लोग यदि पंडित जी को आप ना बुला पाएँ तो आप इस तरीके से पूजन कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत सिंपल पूजन मैंने, मैं आपको तरीका बता रही हूँ। और उसके बाद श्रृंगार का सामान अर्पण कर दीजिए, प्रभु की आरती कर दीजिए और माँ तुलसी की आरती कर दीजिए। दीप जो है आप अच्छे से घर में पूरे लगा दीजिए, ठीक है। और रंगोली ज़रूर बनाइएगा। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई दी। मेन जो चीज़ें करनी है वो मैंने आपको बताया। अखंड दीपक का ध्यान बिल्कुल रखिएगा। आप तिल के तेल का भी दीपक जला सकते हो, सबसे शुद्ध होता है, प्रभु को सबसे प्रिय होता है। आप तिल के तेल का दीपक जलाइए, आप देसी घी का दीपक जलाइए, लेकिन आपको अखंड दीपक कल जलाना है, ठीक है जी। तो ये था मेरा आज का कुछ, बहुत जल्दी से मैंने आप लोगों को रिमाइंड करवाई है कुछ चीज़ें जो कि बहुत ध्यान रखिएगा और बहुत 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 अच्छे से प्रभु की कल पूजन करिएगा। अपने सामर्थ्य के अनुसार, अपने शरीर के हिसाब से आप लोग पूजन करिएगा, भाव से करिएगा, पूरे मन से करिएगा जी। जी तो ये था मेरा आज का कुछ वीडियो। हम दूसरे वीडियो में जल्द ही मिलते हैं जो कि चंद्र ग्रहण पे आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। हरी बोलो, हरी हरी बोलो, हरी हरी बोलो जी।